वेलकम स्टूडेंट्स इस वीडियो लेक्चर में हम इमामी के चैप्टर वन के दूसरे टॉपिक जो की हमारा होता है Characteristics of Measuring System इस topic को cover करने वाले हैं exam में यह जो topic है 5 marks का आता है ठीक है तो characteristics से हम क्या समझते हैं किसी भी measuring system का जो characteristics है ठीक है उसकी विशेषता को बताता है ठीक जैसे कि इसके तोरह जो measurement लिया जा रहा है उस measurement की quality के बारे में बताता है उस measuring system का characteristics तो mainly चार important characteristics हैं उसको हम इस video में deal करेंगे तो सबसे पहला आता है इसमें accuracy इसे हिंदी में कहते हैं यथार्थ इस video में आपको समझाने की कोशिस करूँगा कि accuracy actual में है क्या उसको समझने की कोशिस करेंगे हम और आपको जैसे exam में लिखना है तो उसके लिए भी आप prefer कर सकते हैं 5 marks का आता है अब accuracy क्या है किसी measuring system के लिए accuracy का क्या मतलब होता है तो accuracy का मतलब होता है close to close to true value close to true value देखिए इस word इस sentence का meaning है देखिए हमारे पास बहुत सारे जो measuring system होते है ठीक है उसमें जो value हमको reading मिलती है उसको हम बोलते है measured value measured value ठीक है लेकिन आपको पता है कि हर measuring instrument में कोई ना कोई error होता है जिसके कारण हमको actual value नहीं मिल पाती जिस quantity को हम measure कर रहे है तो दूसरी value होती है actual value या उसी को कहते है true value practical measurement systems में यह जो measured value होती है और यह actual value होती है यह दोनों एक जैसी नहीं होती जबकि इनको ideally क्या होना चाहिए एक दूसरे के बराबर होना चाहिए लेकिन measuring system में कुछ error होने के कारण measuring system का जो measured value होता है वो true value के या actual value के बराबर नहीं होता लेकिन इसके जो closeness है इन दोनों value का जो closeness है कितने ही एक दूसरे के पास है इस चीज को बताता है हमारा accuracy अगर किसी instrument की accuracy ज़्यादा है अगर किसी instrument की accuracy ज़्यादा है इसका मतलब यह है कि उसका जो measured value है उसका जो am से represent कर रहा हूँ measured value को और true value को 80 से तो उसकी जो measured value है वो बहुत close है close to true value अगर उसकी accuracy ज़्यादा है और अगर accuracy बहुत कम है अगर accuracy बहुत कम है तो am is far from 80 मतलब जो measured value है वो true value से बहुत दूर है मतलब जो हमारा accuracy है वो क्या बताने की कोशिस कर रहा है कि जो हमारा instrument है measuring instrument उससे हमने जो measurement लिया है जैसे कि हमारे पास क्या है measured value है am लिया हुआ है हमने reading लिया हुई है तो ये उस quantity के true value actual value से कितना करीब है कितना pass है तो degree of closeness को बताता है degree of closeness इसको represent करता है हमारा accuracy accuracy क्या बताता है degree of closeness किसके किसके बीच का बताता है तो measured value और true value के बीच का closeness की degree को बताता है है ना अगर देखिए क्या होता है कि measured value और true value के बीच कितनी closeness है उसको measurement करने के लिए एक parameter है वो है accuracy तीक है इसके जो closeness है degree of closeness इसको check करने के लिए एक parameter है हमारे पास accuracy तीक है यही accuracy होता है अगर accuracy ज़ादा है मतलब का measurement ज़ादा अच्छा है और accuracy कम है इसका मतलब measurement खराब है फिक है उसकी quality अच्छी नहीं है अब दूसरा जो हमारा topic है इसमें यह है दूसरा जो characteristics है यह हमारे पास है precision important है यह भी पूछा जाता है precision का मतलब क्या होता है precision का मतलब होता है इस quantity को आप एक measuring system से measurement कर रहे हैं और measuring system से measurement करने पर आपको value मिला am1 ठीक है एक पहली value मिल गई reading मिल गई आपको फिर आपने क्या किया इसी quantity का इसी जो measuring quantity था इसका ही आपने दुबारा measurement लिया और इस बार reading आई am2 ऐसे ही number of times आपने reading ली ठीक है और आपकी जो reading आई वो आई am और मैं n से represent कर देता हूँ n times तो हमने क्या किया n times measurement किया same quantity का n times measurement किया same same quantity का ठीक है जिससे हमको measurement मिले am1 am2 और amn बहुत सारे n times of n times हमने measurement किया तो n times हमको reading मिल गए तो precision का मतलब क्या है precision का मतलब यह है कि यह सब क्या हो बराबर हो जितने बार भी आप reading ले जितने बार भी आप same quantity का reading ले वो हमेशा same measured value ही दिखाए ऐसा मत हो कि एक बार आपने am1 दिखाया और दुसरे बार am2 दिखाया और यह दोन एक दुसरे के बराबर नहीं है जबकि हम measure तो same quantity को कर रहे हैं तो अगर same quantity को बार बार measure किया जाता है तो उसका जो reading है वो भी वैसा ही आए same आए ठीक है पहले की तरह ही आए तो इस चीज को बोलते है precision इस चीज को जो measure करता है वो parameter है precision अगर precision बहुत जादा है इसका मतलब यह है कि आप अगर same quantity को बार बार measure करेंगे तो उसका reading भी हमेशा same ही आएगा ठीक है तो precision clear हुआ आपका यह क्या है degree of repeatness है बार बार हम measurement को same measurement को अगर repeat करते हैं तो हमको same results प्राप्त हो तीसरा जो हमारा यहाँ पे characteristics हम discuss करेंगे वो है resolution resolution के बारे में आप सभी familiar होंगे किसी भी instrument measuring system का जो resolution होता है उसके द्वारा मापी जाने वाली सबसे छोटी quantity होती है ठीक है किसी instrument के द्वारा किसी measuring instrument के द्वारा ठीक है किसी ऐसी quantity मैं एक बार आपको definition भी लिख देता हूँ हिंदी वालों के लिए बहुत अच्छा होगा किसी measuring instrument के द्वारा मापी जा सकने वाली मापी जा सकने वाली ठीक है लेकिन कैसे मापी जा सकने वाली accurately accurately मापी जा सकने वाली quantity को resolution कहा जाता है resolution कहा जाता है मतलब यह है कि जैसे हमारे पास एक scale है ठीक है यह भी मेरा क्या एक measuring instrument है scale है अब इसमें आप बताईए centimeters बने होते हैं इस तरीके से और एक जो centimeter होता है शुरू का हर जो centimeter का division होता है इसमें 10 खाने होते हैं ठीक है एक दो तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यह मालो एक centimeter है 0 से 1 तो इसका जो एक खाना है ठीक है वो क्या होता है आपको एक mm बनाएगा एक millimeter मतलब इस scale से accurately एक mm को नापा जा सकता है लेकिन अब मैं कहूँ कि आप क्या मापो 0.1 mm को नापके दिखाओ तो इस instrument से 0.1 mm को मापा जा सकता है अंदाजे से ठीक है लेकिन accurately नहीं मापा जा सकता तो resolution क्या बताता है किसी measuring instrument के द्वारा accurately मापी जा सकने वाली सबसे छोटी quantity को resolution कहा जाता है तो resolution का समझ में है मतलब आपको अब इसी में क्या है voltmeter है, emitter है उसके जो resolution है उसका जो सबसे छोटा quantity जैसे इसमें क्या है 1 mm तो 1 mm क्या है इसका resolution है वैसे ही ampere में हो सकता है ठीक है volt में हो सकता है तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि resolution को कैसे define करना है इसके बाद हम देख लेते हैं आखरी हमारा जो characteristics है resolution के बाद sensitivity होता है sensitivity sensitivity जो parameter होता है वो हमारे response speed को बताता है हमारे measurement में कितना sensitivity है है ना जैसे कि हम input को change करें तो output भी हमारा फटाफट change हो sensitivity का जो formula होता है change in output change in output divided by change in input जिस measurement को जिस quantity को हम measure कर रहे हैं उसमें होने वाले change की वज़ा से उस instrument का output में होने वाला change इनका जो ratio होता है वो होता है आपका sensitivity जैसे कि आप resistance का measurement कर रहे हैं ठीक है तो resistance में होने वाला change ठीक है उसके input में हुआ change resistance actually resistance जो था रजिस्टर जो था उसके resistance में change हो गया temperature के change होने के कारण तो जो हमारे instrument का जो output है वो भी तुरंट change होना चाहिए तो यह जो ratio होता है change in output divided by change in input is sensitivity अब यह input और output किसके है of measuring instrument input of measuring instrument तो measuring instrument में आने वाला input उसमें होने वाला change और measuring instrument के output में होने वाला change इसका जो ratio होता है यह होता है आपका sensitivity तो sensitivity instrument का आप बता सकते हैं अगर sensitivity क्या है बहुत जादा है तो इसका मतलब क्या है sensitivity बहुत जादा है मतलब अगर कोई small change भी इसमें आ रहा है इसके input में ठीक है किसी measuring instrument के input में अगर small change भी आ रहा है तो उसका जो output है वो बहुत ज़्यादा change होता है तो sensitivity के मतलब यह है कि हमारा जो output है measuring instrument का वो output में large change आएगा अगर small change input में आता है इसका मतलब कि छोटी से छोटी changes को भी उस instrument के द्वारा measure किया जा सकता है अच्छी sensitivity होने का मतलब यह है कि छोटी से छोटी small changes in input can be measured quickly and accurately तो इस तरीके से आपका जो 5 marks सा question आता है chapter 1 में वो हमने कर लिया है अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लिजे और इस video को like करिए अगर आपको अच्छा लगा इस video को like करिए और दोस्तों के साथ share जरूर करिए धन्यवाद